ससुराल का पहला घूंघट। निशा और आकाश की शादी को तीन साल हो गए थे। निशा अपने पति और सास के साथ काफ़ी खुश थी, लेकिन आज घर में कुछ हलचल सी मची हुई थी, क्योंकि गांव से एक फोन आया था जिसने निशा की नींद उड़ा के रख दी थी।
हाँ हाँ बहू, मेरी सास और तुम्हारी दादी सास आ रही है गांव से, वो भी दो महीनों के लिए।
क्या मासा, क्या वो बहुत सख्त है? मेरा मतलब पुराने ख्यालों की हैं।
हाँ बहू, बहुत सख्त है, और तुम्हें तो पता है गांव की औरतें कैसी होती है, वो हम शहर वालों की तरह मॉडर्न विचारों वाली नहीं होती। तुम्हें ना बहुत सावधान रहना होगा उनसे।
हाँ, और दादी सा को नाराज भी नहीं कर सकते। इस घर में सबसे बड़ी है वो, उनका कहना कोई नहीं टालता। तुम बस दो महीने संभाल लेना निशा।
हाँ हाँ, मैं पूरी कोशिश करूँगी उनको खुश करने की। आप दोनों बस मुझे ये बता दीजिए कि उन्हें क्या क्या पसंद है, ठीक है? जिससे मुझसे कोई गलती ना हो जाए।
ये भी कोई कहने की बात है, कल से ही मैं तुझे बताती रहूंगी कि मासा को क्या क्या पसंद है।
निशा रात भर सोचती रही कि उसकी दादी सास कैसी होगी, उन्हें क्या पसंद होगा और वो उनको पसंद भी आएगी या नहीं। सोचते सोचते उसकी आंख लग गई और वो सुबह जैसे उठती है आठ बजे उठकर किचन में पहुंच गई। गुड मॉर्निंग मासा।
राधे राधे बोलने की आदत डाल ले बहू, दो दिन में तेरी दादी सास यहाँ होगी और उनके सामने ना ये नाइट सूट में नीचे मत आ जाना। सात बजे नहा कर सर पर पल्लू रख कर ही नीचे आना, समझी? नहीं तो माँ साहब बहुत नाराज हो जाएंगी।
क्या सर पे पल्लू रखना पड़ेगा मासा? और सात बजे उठना होगा, वो भी नहा के रसोई में आना होगा?
हाँ, जब मैं शादी करके आई थी तब तो मैं छह बजे उठती थी, पर तू सात बजे ही उठना, कोई बात नहीं, ठीक है?
और क्या क्या करना होगा मासा?
और उनको देसी खाना पसंद है, ये बाहर का खाना ना वो बिल्कुल पसंद नहीं करती बहू। उन्हें ऐसी बहुएं पसंद है जो उनकी सेवा करे, ऊंची आवाज में बात ना करे। और हाँ, उनके सामने घूंघट तो सर से उठाना ही मत। गांव से है ना, थोड़े पुराने ख्यालात की हैं।
हाँ हाँ, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं उनका दिल जीत पाऊँ और मैं घूंघट बिल्कुल नहीं उतारूंगी, सच में।
<laughs> तुम कर लोगी ना? कहीं ऐसा ना हो कि दादी सा तुमसे नाराज होके यहाँ से चली जाए।
देखिए ना मासा, ये कैसे मुझे चिढ़ा रहे हैं।
अरे चुप करना, क्यों परेशान कर रहा है बहू को? देख नहीं रहा कि पहले से कितनी परेशान है वो।
हाँ, घूंघट तो करना होगा, सेवा करनी होगी, सुबह जल्दी उठना होगा, और भी पता नहीं क्या क्या।
हे भगवान, बचा लेना मुझे। दो दिन में निशा की दादी सास आने वाली थी। इसी दो दिन में निशा ने सारे मॉडर्न कपड़े अलमारी के अंदर रख दिए, जल्दी उठना शुरू कर दिया, सर पर घूंघट रखने की प्रैक्टिस करने लगी, मतलब घूंघट के साथ काम करने की। और दो दिन के बाद आज दादी सास घर पर आ ही गई आखिर।
अरे कट्ठे है बहू रानी, अभी तक आई कौनी मारे से मिलने, मने देखना है कैसी लागे वो।
हाँ, बस मासा आती ही होगी, आपके लिए चाय बना रही है।
ठोक दूं दादी सा?
अरे बहू ये घूंघट करे हैं।
हाँ मासा बहुत संस्कारी है, जैसे गांव में होती है ना बहुएं, बिल्कुल वैसी है।
दादी सा आप लीजिए ना चाय, मैं आपके लिए दाल बाटी चूरमा बना लाती हूँ।
ठीक से बहू, जा तू अपनो काम कर ले, आज तेरे हाथ की दाल बाटी खा लेवेंगे।
निशा को अपनी सास और पति ने जैसे जैसे समझाया था वो सब कुछ वैसे ही कर रही थी। वो अपनी दादी सास को खुश करना चाहती थी, उनका दिल जीतना चाहती थी, इसलिए उसने संध्या आरती भी खुद से करने का फैसला लिया।
ये तो पूजा पाठ भी कर लेवे है कावेरी, बड़ी चोखी आवाज इसकी।
हाँ माजी साहब बड़ी संस्कारी है, संध्या की आरती भी और सुबह की आरती भी खुद ही करती है।
सुबह जल्दी उठ जावे है।
हाँ माजी साहब, सात बजे से नहा धो के तैयार हो जाती है, फिर पाठ भी करती है और आरती भी गाती है।
हाँ दादी सा, बहुत संस्कारी है निशा, बाकी लड़कियों की तरह नहीं है, बिल्कुल वैसी है जैसे गांव में होती है। हाँ वो तो मने दिख ही रहा से, एकदम गांव जैसी बहू है कि जैसी है ये तो।
निशा पूरा दिन घूंघट करके और दादी माँ को खुश करके जब कमरे में आती है तो घूंघट छोड़कर अपना नाइट सूट पहन लेती है और थक कर बिस्तर पर गिर जाती है।
<laughs> के हुआ छोरी, हवा टाइट हो गई के थारी?
हम्म, आज तो बस पहला दिन था और मेरा ये हाल है, कैसे निकलेंगे दो महीने, मैं तो मर ही ना जाऊँ कहीं।
अरे दादी सा के सामने तो बड़ी संस्कारी बहू बन रही थी तुम, ठोक दूं दादी सा, दाल बाटी चूरमा, संध्या आरती <laughs> और भी पता नहीं क्या क्या।
हंस लो हंस लो, तुम्हें ये घूंघट रखना पड़ता ना सर पे और खाना बनाना पड़ता गर्मी में, तब पता चलता। तुम्हें पता है मैं कितने मॉडर्न कपड़े पहनती हूँ, ये घूंघट वूंघट मुझसे नहीं होता, फिर भी सिर्फ दादी सा को खुश करने के लिए इतना सब कुछ कर रही हूँ।
हाँ हाँ जानता हूँ मैं, तुमने आज तक ऐसा कुछ नहीं किया।
कहीं मेरे बाल चले गए तो घूंघट करते करते मैं क्या करूँगी फिर?
<laughs> अरे ऐसा कुछ नहीं होता, चिंता मत करो, कुछ नहीं होगा। बस थोड़ा सब्र और फिर तो दादी सा चली जाएँगी।
हाँ, अब और कुछ कर भी तो नहीं सकते ना। दो महीने इसी घूंघट को अपना दोस्त बनाना पड़ेगा। चलो मैं सो जाती हूँ, कल सुबह जल्दी भी तो उठना है।
हाँ, प्रभात आरती और भजन के लिए। <laughs> सुनो, मुझे मत उठाना, हाँ, मैं तो सोऊँगा आराम से।
रुको, मैं तुम्हें अभी बताती हूँ। <laughs> निशा और आकाश के कमरे से हंसने और दौड़ने की आवाज़ आ रही थी और तभी दादी साहब वहां से गुजर रही थी, वो आवाज़ सुन लेती है।
अरे की हुआ, इतनी आवाज कैसी है?
अरे बाप रे आकाश, मैंने तो नाइट सूट पहना है, तुम दरवाज़ा मत खोलना प्लीज।
अब कुछ नहीं हुआ दादी सा। तो ये आवाज कैसी आवे है कमरे से? बहू ठीक तो से?
हाँ मैं ठीक हूँ दादी सा, वो बस कमरे में चूहा आ गया था तो उसी को भगा रहे थे।
अरे कमरा खोल, मैं आके भगाऊं।
आ, नहीं नहीं दादी सा, अब भाग गया भाग गया वो, आप जाके आराम करिए।
ठीक है, मैं जाऊं।
इस बार तो निशा बच गई, पर उसने आगे से ध्यान रखना शुरू किया कि वो बिना घूंघट के कभी भी दादी सा के सामने ना आए। उसे डर था कि कहीं दादी सा उससे नाराज होकर चली ना जाए। तीन साल की शादी में ये निशा के साथ पहली बार हुआ था जब उसने घूंघट डाला था, वो भी गांव से आई अपनी दादी सा को खुश करने के लिए। हालांकि निशा को घूंघट करने में दिक्कत तो बहुत आ रही थी, पर उसके पास इसके अलावा और कोई रास्ता भी तो नहीं था। सुबह के सात बजे हैं।
अरे बहू, तू इतनी सवेरे उठ गई, वो भी नहा के तैयार हो गई है। तू तो घनी संस्कारी लागे है। आज तो हमारी भी आंख ना खुल रही थी, ये तो तेरे भजन से खुल गई।
हाँ दादी सा, मेरा तो नियम है, मैं रोज़ सवेरे उठ जाती हूँ और पाठ करके आरती गाती हूँ।
तू छोरी आजकल की छोरियों से बिल्कुल अलग लागे है।
<laughs> जी दादी सा, आपके लिए चाय बना दूँ?
हाँ हाँ, बना दे बना दे।
एक कप मेरे लिए भी बना देना बहू।
जी ठीक है मासा।
देखा मासा, कैसे सुबह सुबह रसोई में लग जावे है। घर का सारा काम जाने है ये, सब कुछ संभाल लेवे है।
हाँ हाँ, देख लियो मैंने। मैं सोच रही थी कि शाम को कठे घूमने चलते हैं सब लोग।
हाँ हाँ, किधर जाना चाहेंगी आप मासा? आप जहाँ बोले वहीं चलेंगे हम सब।
दादी सा को तो मंदिर ही बहुत अच्छा लगेगा। वो नया कृष्ण जी का मंदिर खुला है ना, वहीं चलते हैं सब। दर्शन भी हो जाएंगे सबके और घूम भी लेंगे।
मंदिर चलेगी तू? तो कहीं बाहर घूमने नहीं जावे, जैसे सिनेमा देखने, बाहर होटल में खाने, बाजार।
अरे दादी सा, अब आप आई हैं तो जो आपको अच्छा लगे मैं वही करूँगी। हम सब मंदिर ही चलते हैं, शाम की आरती करके प्रसाद खा के ही लौटेंगे।
ठीक है, मंदिर ही चलते हैं फिर, जैसे बहू कहे।
निशा एड़ी चोटी का दम लगा रही थी अपनी दादी सास को खुश करने के लिए, जिसके लिए वो ऐसी चीजें कर रही थी जो उसने आज तक नहीं की थी। दादी सा लाइए, मैं आपके पैर दबा देती हूँ, आप थक गई होंगी ना?
अरे कोई बात नहीं बहू, तू फिक्र ना कर।
अरे लाइए ना दादी सा, बड़ों की सेवा से तो पुण्य ही मिलता है।
<laughs> जीती रहे बहू, जीती रहे। अच्छा बहू, तू शहर से है तो पढ़ाई तो तूने करी ही होगी, कट्ठे तक पढ़ाई करी है तूने?
<laughs> दादी सा मैंने कॉलेज किया है और मास्टर्स भी किया है। मैं अपने कॉलेज की टॉपर थी, टॉपर। अम, मतलब पहले नंबर पर आती थी मैं दादी सा।
अरे वाह छोरी, तू तो बड़ी तेज है। अच्छा अब ये बता कि कॉलेज जाती होगी तो कपड़े तो शहर की लड़कियों जैसी ही पहनती होगी ना? मारा मतलब से कि जीन्स टॉप स्कर्ट यही सब पहनती होगी ना तू?
अगर दादी सा को बता दिया कि मैं कॉलेज में यही सब पहनती हूँ तो कहीं मुझसे नाराज़ होके चली ना जाए। क्या करूँ क्या करूँ, झूठ ही बोल देती हूँ, इससे दादी सा का मन भी रह जाएगा। अम, नहीं नहीं दादी सा, मैं तो कॉलेज में भी सलवार सूट ही पहनती थी। मैंने तो कभी जीन्स टॉप टी शर्ट्स को हाथ भी नहीं लगाया। मैं तो हमेशा से ही ऐसे ही कपड़े पहनती आई हूँ।
अच्छा अच्छा, तू तो शहर की लड़कियों से बिल्कुल अलग से है छोरी, सच में। पर आजकल वो कहते हैं कि हाँ हनीमून, आकाश के सामने तो ये सब पहना ही होगा, है ना?
अब इन्हें क्या बताऊँ कि मैंने तो बहुत छोटे से छोटे कपड़े पहने हैं। नहीं नहीं नहीं, दादी सा मार ही डालेंगी मुझे ये सब सुन के। अरे नहीं नहीं दादी सा, मैंने तो हनीमून पे भी सलवार सूट से पहने थे। मुझे ना बहुत शर्म आती है ऐसे सब कपड़े पहनने में।
कि हनीमून पे भी सलवार सूट पहना था तो थारे पति ने कुछ कहा नहीं? मारा मतलब से है कि आजकल के छोरों को तो मॉडर्न छोरियां ही चोखी लागे हैं।
नहीं नहीं, आकाश को मैं जैसे ही हूँ वैसे ही पसंद हूँ दादी सा।
ठीक से ठीक से, जीती रहे।
लगता है दादी सा मुझसे अभी तक इम्प्रेस नहीं हुई है। पर क्यों? मैंने तो इतना सब किया है, फिर भी ये मुझसे इम्प्रेस क्यों नहीं हो रही? कहीं इन्हें शक तो नहीं कि मैं झूठ बोल रही हूँ कपड़ों को लेकर?
क्या करूं ऐसा जो दादी सा को यकीन हो जाए कि मैं संस्कारी ही हूँ। मैंने तो सब कुछ करके देख लिया। आ, आइडिया, यही करूंगी। अब इससे तो दादी सा ज़रूर इम्प्रेस हो ही जाएंगी मुझसे। निशा ने अपनी दादी सा को इम्प्रेस करने के लिए कुछ सोच लिया था। इसी बारे में चर्चा करने वो अपने पति और सास के पास आती है।
क्या सत्संग? तू घर में सत्संग रखवाना चाहती है? अरे पर क्यों?
अरे माँ जी, दादी सा को कैसे पता चलेगा कि मैं बिल्कुल उनके गांव जैसी बहुओं की तरह हूँ? हम सत्संग रखवाएंगी और मैं वहां घूंघट में ही आऊंगी।
इतने लोगों के सामने घूंघट में ये कुछ ज्यादा नहीं हो जाएगा?
हाँ बहू, रहने देना, जितना तूने किया है वो सही है।
नहीं नहीं मासा, मुझे यकीन है कि दादी सा को सत्संग में मजा आएगा और इससे वो मुझे भी पसंद करने लगेंगी।
अरे पर बहू, हम दोनों ने तो हमेशा किटी पार्टी ही की है, अब ये सत्संग कैसे रखेंगे? और इसका मुझे बिल्कुल आइडिया भी नहीं है। अब ये सब ना तू देख ले, मुझे तो समझ में नहीं आएगा ये सब।
ठीक है, तो ये तय रहा कि हम सत्संग रखवा रहे हैं शाम को। आप बस सारी औरतों को न्योता दे दीजिएगा। निशा ने दादी सा के लिए सत्संग भी रखवा दिया और आज वो सच में घूंघट में बैठी थी और पूजा पाठ कर रही थी।
अरे कावेरी बहू, जरा अट्ठे आना। ये निशा बहू आज भी घूंघट करके बैठी है इतने लोगों के सामने।
हाँ माँ जी, बहुत संस्कारी है ना, अपनी मर्यादा नहीं छोड़ती कभी भी ये माँ जी सा।
यहाँ देख तो, बाकी घरों से भी तो बहुएं आई है आस पड़ोस की, उन्होंने तो जीना सटाप सब कुछ पहना हुआ है।
हाँ, आपकी पोता बहू सबसे अलग है ना माँ जी सा।
हाँ, सारे जग से अलग सही है छोरी तो। अच्छा कावेरी, आकाश को कहना कल मारे गांव की टिकट करवा दे, अब मैंने जाना चाहिए वापस।
क्यों हुआ माँ जी सा? आप तो दो महीने रुकने वाली थी ना, अभी तो बस एक ही महीना हुआ है।
बस पोता बहू ने देख लिया, तुझसे मिल ली, अब गांव में भी मन्ने काम है।
ठीक है माँ जी सा, मैं आकाश को कह देती हूँ।
आकाश ने दादी सा के गांव की टिकट करवा दी और आज शाम की बस से वो वापस गांव जा रही है।
कावेरी, निशा बहू कट्ठे है, पूजा कर रही है कि फिर से?
नहीं नहीं माँ जी सा, आपके रास्ते के लिए नाश्ता बना रही है, बस अभी आती होगी। आ, लो आ गई।
लीजिए दादी सा, आपका डिब्बा, इसमें आपकी पसंद की सारी चीजें हैं।
निशा बहू, देख मन्ने तुझसे एक जरूरी बात करनी है, आज हमारे पास बैठ जा।
क्या हुआ दादी सा, मुझसे कोई भूल हो गई क्या?
अरे ना ना, भूल कौन हुई थारे से कोई भी, पर बहू देख, अब जमाना बदल गया से, तुझे भी अपने आप को थोड़ा बदलना चाहिए, समझी? देख या जिन्ना सा टाप स्कर्ट में थारे वास्ते लाई थी, अब तो हमारे गांव में भी बहू ऐसा सब कुछ पहने, पर तू तो कायर छोड़ो, मैं ये वापस ले जाना हूँ क्योंकि तूने तो कभी पहना ही नहीं ना ये सब, है ना? सारा दिन पूजा पाठ और इस घूंघट को लेकर चला है। ठीक से चल अब मैं चलूँ, हमारी बस का टाइम हो गया सा, तू अपना ख्याल रखना।
निशा, कावेरी और आकाश बस एक दूसरे की तरफ देखते ही रह जाते हैं। जिन दादी सास को निशा ने इम्प्रेस करने के लिए घूंघट डाला था, वो असल में उसके लिए मॉडर्न कपड़े लेकर आई थी, जो निशा के घूंघट के नाटक की वजह से उसके हाथ से निकल ही गए। <laughs>